उसके भी आंतरिक मामलों में भारत की नजर बिल्कुल पैनी बनी हुई है। पुलिस ने दबाया है लोकतंत्र की आवाज, भाई फिर भी बोल रहा है। डेमोक्रेसी की असल हालत अमेरिका के अंदर क्या है वो ये देख लीजिए। अमेरिका में इन दिनों प्रो पैलेस्टाइन protest चल रही है। protest कौन कर रहे हैं? अलग अलग यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाले छात्र और छात्राएं कर रहे हैं। वो कह रहे हैं फिलिस्तीन को आजाद कर दो। बिल्कुल सही बात है, लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, अभिव्यक्ति की आजादी की बात कर रहे हैं, ये अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं अमेरिका में। लेकिन अमेरिका क्या कर रहा है, वहां की बाइडेन प्रशासन और उसकी पुलिस क्या कर रही है, ये देखिए। लोकतंत्र की आवाज दबा रही है, भाई फिर भी बोल रहा है। पुलिस ने दबाया है लोकतंत्र की आवाज, भाई फिर भी बोल रहा है। ऐसे क्यों लोकतंत्र की आवाज दबाई जाए? ये देखिए, ये भाई साहब उड़ के लोकतंत्र की आवाज, अरे यार ये हालत है। अमेरिका दुनिया भर को डेमोक्रेसी, फ्रीडम ऑफ स्पीच और जाने क्या क्या लाभ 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 लाभ, लोकतंत्र सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे पुराना, सबसे नया, डेमोक्रेसी पर ज्ञान देता है। डेमोक्रेसी की असल हालत अमेरिका के अंदर क्या है वो ये देख लीजिए। वहां पर प्रो फिलिस्तीन protest चल रहे हैं और उस protest पर पुलिस वाले जबरिया बच्चों को protest नहीं करने दे रहे, बच्चों को फिलिस्तीन आजाद ही नहीं करने दे रहे। अरे भाई, अगर बच्चे फिलिस्तीन आजाद चाहते हैं, इसमें क्या बुराई है? फिलिस्तीन आजाद होना चाहिए, लेकिन ये पुलिस वाले नहीं करने दे रहे हैं फिलिस्तीन आजाद। ये कह रहे हैं कि फिलिस्तीन आजाद नहीं करने देंगे। आप कुछ तस्वीरें देखिए, फिर उसके बाद आगे बात करते हैं। पहली तस्वीर, तस्वीर नंबर दो, ये भाई साहब तो सरेंडर हो गए, पीछे जाने से काहे का स्प्रे मार रहे हैं। भाई साहब ने कहा भैया मार लो, ठीक है जो कर रहे हैं। यहां प्रोटेस्टर के सामने पुलिस खड़ी है, ये देख लीजिए। भाई साहब सरेंडर हो गए, हेलमेट पूरा गैजेट में है लेकिन सरेंडर हो गए। भैया क्या कर रहे हो यार। यहां लेट ह्यूमैनिटी विन, मानवता को जीतने दो। ये अमेरिकी पुलिस कह रहे हैं कि नहीं जीतने तो नहीं देंगे, ऐसे ऐसे कैसे जीत जाओगे? पुलिस वाले हर जगह आपको खड़े मिलेंगे। ये ये वीडियोस देखो, लड़कियां क्या लड़के क्या, सबके साथ वही मिसबिहेव हो रहा। ये भाई नहीं रुक रहा, ये कह रहा भाई मैं तो पुलिस वायलेंस के खिलाफ कर रहा हूं, पुलिस उल्टा वायलेंस कर रही है। ये अमेरिका की तस्वीरें हैं, हम आपको दिखा रहे हैं। हमारे पास वीडियोस भी हैं, वीडियोस नहीं चला सकते, अलग अलग कारण से नहीं चला सकते। इंटरनेट पर तरह तरह के वीडियोस यूएस से वायलेंस के जो छात्रों के खिलाफ वहां की पुलिस कर रही है, वो आपको इंटरनेट पर वो वीडियोस मिल जाएंगे। ये देखिए, ये दीदी को उठा लिया। क्यों? दीदी लोकतंत्र मांग रही थी, उठा लिया दीदी को। क्यों भाई? लोकतंत्र से जीने का अधिकार किसी को है कि नहीं? अपनी बात कहने का अधिकार किसी को है कि नहीं अमेरिका में? अमेरिका तो सबसे पुराना लोकतंत्र है। क्यों उठाया है दीदी को? दीदी लोकतंत्र मांग रही थी, फिलिस्तीन आजाद कर रही थी। आखिर फिलिस्तीन की आजादी में दिक्कत क्या है? और केवल आवाज उठाने में, protest करने में, लोकतंत्र की बात करने में क्या दिक्कत है? अमेरिका क्यों नहीं करने दे रहा है? अमेरिकी पुलिस इन प्रोटेस्टर पर हावी क्यों है?
आंदोलनकारियों का एक झुंड शायद यहाँ पर फिलिस्तीन तक पैदल ही अमेरिका से जाना चाहता है। पुलिस रोक रही है, कह रही नहीं जाने देंगे। ये सब आजाद कराने जाने चाहते हैं बच्चे, इनको जाने नहीं दे रही है पुलिस। आखिर क्या बात है भाई, क्या फिलिस्तीन आजाद नहीं होना चाहिए? अमेरिका ऐसा क्यों कर रहा है? अमेरिका हिंसात्मक कार्रवाई करके, पुलिस की कार्रवाई करके रोक क्यों रहा है? हमारे पीछे जो तस्वीर है, ये लड़की भारतीय मूल की लड़की है और वहीं अमेरिका में पढ़ाई करती है। अब इनके वहां शायद रहने पर और वहां की यूनिवर्सिटी में पढ़ने पर बैन लग गया है। ये वहां लोकतंत्र मांग रही थी, पढ़ने गई हुई हैं, लेकिन वहां ज्यादा लोकतंत्र मांग रही थी, तो इनको परमानेंट आजाद कर दिया है यूनिवर्सिटी ने वहां के। बोला आप लोकतंत्र मांगो, हम आगे देखेंगे आपके साथ क्या करना है। हम आपको इसके आगे की कहानी बताते हैं। अमेरिका दुनिया भर को लोकतंत्र, अभिव्यक्ति की आजादी, आप लोकतंत्र हैं, डेमोक्रेसी में ये होना चाहिए, डेमोक्रेसी में ये नहीं होना चाहिए, कि अच्छे डेमोक्रेसी को ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, किसी protest पर पुलिस या कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। और सबसे जरूरी बात जो अमेरिका कहता है, हम देख रहे हैं। दुनिया में कहीं भी कुछ होता है, अमेरिकी गवर्नमेंट व्हाइट हाउस से एक निकल के आएगा, वो प्रेस, हम देख रहे हैं। कौन है बे तू, कौन हो भाई तुम? हो गया भैया, दुनिया खत्म हो गई। अब वो जमाना गया जब अमेरिका कहता था कि हम देख रहे हैं। सबसे पहले ये जो अमेरिका का हम देख रहे हैं आता था, आप उस पर ये जो protest अमेरिका के अंदर चल रहे हैं, उस पर सबसे पहले भारतीय विदेश मंत्रालय ने क्या कहा है वो सुनिए।
We've seen reports or several reports on it and have been following related uh, events. In every democracy, there has to be the right balance between freedom of expression, sense of responsibility and public safety and order. Democracies in particular should display this understanding in regard to other fellow democracies. After all, we are all judged by what we do at home and not what we say abroad. And as far as your question regarding Indian students is concerned, uh, we are always in touch with Indian students, and as and when there are issues which have to be resolved, we'll look into it.
तो जो अमेरिका पूरी दुनिया को यह कहता था कि हम देख रहे हैं, अब वही बात भारत ने कह दिया है अमेरिका को कि आपके यहां जो चल रहा है, ये जो protest लोग कर रहे हैं, जो लोग लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, जो लोग अपने अधिकारों की बात कर रहे हैं, जो लोग स्वतंत्रता वाली आवाज की बात कर रहे हैं, जो लोग प्रो पैलेस्टाइन के नारे लगा रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं फ्री पैलेस्टाइन, हम भी ये देख रहे हैं, भारत भी ये देख रहा है। तो अमेरिका को यह समझना चाहिए कि दूसरे के फटे में टांग नहीं अड़ानी चाहिए। जैसे भारत में जब किसान आंदोलन हुए, सीएए एनआरसी के अगेंस्ट में आंदोलन हुए, तो अमेरिका से लेकर तमाम पश्चिमी देश हमें यह पाठ पढ़ा रहे थे कि ना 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 ना, ये जो आंदोलनकारी हैं ये तो क्रांतिकारी हैं, इनका लोकतांत्रिक अधिकार है ये तोड़फोड़ करना, ये कहीं चढ़ जाना, कहीं भी चढ़ के झंडे लगा देना। आप लोकतांत्रिक अधिकारों को पुलिसिया दम से मत कुचलिए, हम देख रहे हैं। तो इस बार भारत ने भी वही इलाज, वही दवाई देते हुए अमेरिका को यह कह दिया है कि भाई साहब, आप जो ये मासूम बच्चों पर, इन मासूम क्रांतिकारी बच्चों पर जो कार्रवाई कर रहे हो, जो आपकी पुलिस दमन की नीति चल रही है, ऑटोमेटिक हथियारों से वहां फायरिंग हो रही है, भारत भी इसको देख रहा है। अंकल सैम को यह समझना पड़ेगा कि ये दुनिया पहले जैसी नहीं रही, नाइंटीज जैसी नहीं रही। 2014 के बाद दुनिया में और भारत में भी बहुत कुछ बदल चुका है। हमको कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारे आंतरिक मामले को लेकर दुनिया का कोई देश या अमेरिका जो खुद को आज भी सुपर पावर मान रहा है और उसको यह लगता है कि वो दुनिया का खलीफा है और दुनिया में जो कुछ कह देगा दुनिया उसके हिसाब से चलेगी, ये कहानी अब खत्म हो चुकी है। हर देश अपने आंतरिक मामलों को अपने ही लिहाज से हैंडल करेगा, जैसे अमेरिका आज कर रहा है। और अमेरिका को यह समझना चाहिए, भारतीय विदेश मंत्रालय ने जो बयान दिया है वो बिल्कुल सटीक बयान है कि अमेरिका अगर हमारे आंतरिक मामलों पर नजर रख रहा है तो अमेरिका को यह समझना चाहिए उसके भी आंतरिक मामलों में भारत की नजर बिल्कुल पैनी बनी हुई है। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए और हमारे साथ जुड़िए भी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।